आज हम आपके लिए लेकर रहे हैं बहुत ही प्यारी बहुत ही कुपसूरत और बहुत ही उनीक शानद जाइन बीलकुल नएया है पैटरन फ्रेंट्स फ्रेंट्स यह डिजाइन बहुत ही प्यारा सा बन कराता है यह तो फ्रेंट से 8 के मल्टिपल बनेगा प्लस 3 फंदा लेंगे तो आपका डिजाइन अच्छे तरीके से सेट हो जाएगा तो टोटल यहां पर हमने 27 फंदे लिए हैं तो चलिए डिजाइन पैटरन स्टार्ट करते हैं तो देखिए यह डिजाइन पैटरन जो है राइट है बॉर्डर हम बनाये हैं और यह बैक साइड है बैक साइड सी डिजाइन पैटरन को स्टार्ट कीजेगा तो यहां पर हम फंच्ट फंदा स्लिप कर लेते हैं आप चाहें तो इसे बुन लीजे तो देखिए फ्रेंड से धागा पीछे ले जाएंगे वैसे तो यह शीक्स रो की डिजाइन है लेकिन three रो आपको जो है बेशिक रूँ बनाना है तो यहां देखिए हम क्या करते हैं टू फंदा सीधा बुनाई करेंगे दागा आगे टू फंदा उल्टा बुनेंगे धागा पीछे 1 फंदा सीधा धागा आगे 2 फंदा उल्टा धागा पीछे 1 फंदा सीधा तो देखे, friends, यह side का दिष्टी झाल, इससे चोड़ करके यह पर 2 फंदा सीधा, 2 फंदा उल्टा, 1 फंदा सीधा, 2 फंदा उल्टा, 1 फंदा सीधा, यही आपके 8 फंदे बार-बार repeat करने हैं, basic room में, तो देखिए हमारे यही हैं तब यहां से हमारा यह दो फंदा सीधा बुनेंगे तो टोटल हमारे यहां थ्री फंदे सीधा हो गए देखिए धागा आगे तो फंदा उल्टा वन फंदा सीधा तो फंदा उल्टा धागा पीछे त्री फंदा सीधा धागा आगे तो फंदा उल्टा धागा पीछे वन फंदा सीधा धागा आगे तो फंदा उल्टा धागा पीछे यहां पर टो फंदा सीधा धागा आगे वन फंदा सीधा दागा आगे तो फंदा उल्टा धागा पीछे यहां पर टो फंदा सीधा धागा आगे वन फंदा यह अब हमारा यह basic route 2 है, first funda slip करेंगे धागा आगे 2 funda उल्टा, जो जैसा दिख़रा आपको ऐसे ही बनाना है, 2 funda सीधा, धागा आगे 1 funda उल्टा, धागा पीछे, 2 funda सीधा, धागा आगे 3 funda उल्टा, देखे 3 funda उल्टा है, धागा पीछे 2 फंदा सिधा 1 फंदा उल्ल्टा धागा पीछे 2 फंदा सिधा धागा आगे 1 फंदा उल्टा, धागा पीछे, 3 फंदा उल्टा, धागा पीछे, 2 फंदा सीधा, धागा आगे, 1 फंदा उल्टा, धागा पीछे, 2 फंदा सीधा, धागा आगे, 2 फंदा उल्टा, धागा पीछे, यह साइड का इडिश्टी छे इसको सीधा हुए तो फ्रेंट्स हमारे बेसिक रो टू कम्प्लीट हो चुका है तो फ्रेंट्स देखिए हमारा बैक साइड है और यह थर्ड रो है तो सेम आपको फर्स्ट रो की तरह ही रिपीट करना है फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे धाग घागा अगे 2 पंदा उल्टा धागा पीछे 1 फंदा स्लिफा धागा अगे 2 फंदा उल्टा देखिए हमार टू फंदब वन फंदा सिधा,steps 2 फंदा स्लिफा स्वारी, 2 फंदा उल्टा, 1 फंदा ये सीधा, देखे, 2 फंदा सीधा, 2 फंदा उल्टा, 1 फंदा सीधा, फिर देखे, 2 फंदा उल्टा, धागा पीछे, 3 फंदा सीधा, 1, 2, 3, धागा आगे, 2 फंदा उल्टा, 1 फंदा सीधा, धागा आगे, 2 फंदा उल्टा, धागा पीछे, थ्री फंदा सिधा, धागा आगे, टू फंदा उल्टा, धागा पीछे, वन फंदा सिधा, धागा आगे, टू फंदा उल्टा, धागा आगे, टू फंदा उल्टा, धागा पीछे, टू फंदा सिधा, धागा आगे, वन साइड का यह रिष्टी छे, इसको उ तो फ्रेंट समरा यह थर्ड रो बेसिक रो कंप्लीट हो चुका है अब यह राइट साइट से डिजाइन पैटन का फ़स्ट रो है तो चलिए अब फ़स्ट रो स्टार्ट करते हैं यहां से अब इसे आप ध्यान से देखिएगा यह थर्ड त्री रो जो है आपको बार-बार फंदा स्लिप करेंगे वान तू तू फंदा आमने भुना धागा पीछे ले जाए अब यहां देखिए हमें वान टू त्री यहां थर्ड होल से न आपको वन लूप ले लेना इस तरी केसे फिर इसके बाद देखिए इस तरी केस ले लेंगे और यह तू फंदा सिधा बु धागा पीछे टू फंदा सिधा सेम होल से आपको यह सेकेंड जो है लूप लेना है देखिए इस तरीके से और इस नीडल से आप उसे थोड़ा लंबा कर लेजेगा क्यूंकि यह बराबर यह होना चीए अब इसकी बाद देखिए धागा आगे लाएंगे थ्री फंदा उल उल्टा गुनाई करेंगे दागा पीछे ले जाएंगे तो फ्रेंट देखिए यहां पहले हम वान टू ध्यान से देखिए वान टू थ्रे यहां से हमें लूप लेना है इस तरीके से और टू फंदा सिधा गुनाई करेंगे धागा आगे वन फंदा उल्टा धागा पीछे तू फंदा सीधा देखिए सेम होल से आपको दुबारा ये लूप बना लेना है और इससे आप जो है लेप्ट नीडल से इस तरीके से बड़ा कर लेजेगा फिर इसके बाद धागा आगे लाएंगे थ्री फंदा उल्टा धागा पीछे आप देखिए यहाँ पर वान टू थ्रे यहाँ थार्ड होल से हम ये लूप ले लेंगे इसके बाद लूप को थोड़ा सा आपको बड़ा रखना है नहीं तो आपका डिजाइन जो है शिक्रा शिक्रा सा आएगा तो यहाँ पर हम ये तू फंदा सीधा पैशे ताले ये तू फंदा हमें सीधा बुनना है इसके बाद हमें जो है यहाँ सेम होल से ये सेकेंड लूप बनाला है कि इसके बाद धागा औगे लाएंगे तू फंदा उल्टा दागा पीछे वन फंदा सीधा तो फ्रेंड हमारा ये फर्स रों कम्प्लीट होगे, सेकेंड रों है बैक सेड, फर्स फंदा स्लिप करेंगे धागा पीछे, अब देखें यहाँ टू फंदा सिधा बुनाई करेंगे, धागा आगे, लूप को स्लिप करेंगे, और टू फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, वन फंदा सिधा, धागा आगे, टू फंदा उल्टा, और लूप को स्लिप करेंगे, तो फ्रेंट देखे धागा पीछे ले जाएंगे और ये थ्री फंदा सीधा बुनेंगे धागा आगे लाएंगे जो हमने लूप बनाया था इस्ट्रा न इससे हम ऐसे स्लिप कर लेंगे और इसके बाद ट्ू फंदा उल्टा बुनाई करेंगे धागा पीछे ले जाएंगे 1 फंदा सीधा, धागा आगे 2 फंदा उल्टा बुनाई करेंगे और यह लूप को स्लिप कर लेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे 3 फंदा सीधा बुनेंगे द्रे, ढगा आगे अब देखिए ये लूप जो है न इसको हम ऐसे स्लिप कर लेंगे, इसके बार टू फंदा उल्टा फुनेंगे धागा पीछे, वन फंदा सिधा, ढगा आगे टू फंदा उल्टा और लूप को ऐसे देखिए इसे हमuca भल शिप कर लेंगे और धागा पीछ पीछे ले जाएंगे टू फंदा सीधा धागा आगे वन फंदा उल्टा ये साइड का ये देश्टेचे तो फ्रेंट्स हमारा ये है शेकेंड रो कंप्लीट हो गया है थर्ड रो है राइट साइड है इसको ध्यान से देखिएगा फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे धागा है टू का वन करेंगे आप अब आपको ध्यान देना है ये वन फंदा बूल लेंगे अब जो हमारा ये फंदा है ना इसके नीचे से देखिए वान टू ये थ्री यहां से आपको ये लूप बना लेना है इस्टरा लूप बनाएंगे और इसे राइट नीडल पर डाल देंगे फिर धागा आगे लाएंगे वन फंदा उल्टा बूलेंगे धागा पीछे ले जाएंगे अब देखिए जो ये वाला फंदा है ना उल्ट इसके नीचे से वान टू थ्री ये थार्ड होल से हमें वन लूप लेनेना है देखिए वन लूप ले लेंगे और इसे हम और फिर इसके बाद वन फंदा सीधा बूनेंगे और देखिए ये टू फंदों का वन कर देंगे लूप और फंदा यहाँ पर टू का वन करेंगे अब यही आपको रिपीट करना है धागा आगे थ्री फंदा उल्टा धागा पीछे देखिए यहाँ पर हम टू का वन करेंगे लूप और फंदा एक साथ बूनेंगे वन फं ये 3rd hole से हमें ये 1 loop ले लेना है देखें ये loop ले लेंगे और इसे needles पर डाल देंगे अब धागा आगे लाएंगे 1 फंदा उल्टा धागा पीछे ले जाएंगे 1 फंदा सीधा पहले यहां हम 1, 2, 3 थर्ड होल से हम लूप लेंगे और यह 1 फंदा बुनाई करेंगे और यहां यह जो है 2 का 1 करेंगे धागा आगे 3 फंदा उल्टा धागा पीछे यहां लूप और यह फंदा 2 का 1 करेंगे 1 फंदा सीधा अब देखें यह जो है यह उल्टा फंदा जो है 1, 2, 3 थर्ड होल से हमें यहां से लूप निकाल लेना है और इसे हम राइट नीडल पर डाल देंगे इसके बाद धागा आगे लाएंगे 1 फंदा उल्टा धागा पीछे ले जाएंगे अब देखें 1, 2, 3 यहां से हमें यह लूप ले लेना है और यह 1 फंदा सीधा बुनेंगे और इहां 2 का 1 करेंगे अब धागा आगे 2 फंदा उल्टा 1 साइट का एड़िश्टी छे इसे सीधा बुनेंगे तो फ्रेंट्स हमारा यह डिजाइन पाटरन का थार्ड रो कंप्लीट हो गया है यह 4 रो है बैक से फंदा सीधा पीछे तो देख्ये धागा आगे और यह 2 फंदा उल्टा बुनाई करेंगे लूप को स्लीप करेंगे धागा पीछे ले जा एंगे वन फंदा सीधा, धागा आगे, लूप को स्लिप करना है, देखें यह लूप है, इसको हम स्लिप कर लेंगे, इसके बाद टू फंदा उल्टा, धागा पीछे, थ्री फंदा सीधा, धागा आगे, टू फंदा उल्टा, लूप स्लिप करेंगे, धागा पीछे, वन फंदा सीधा, धागा आगे, लूप को हम, लूप को स्लिप करके, टू फंदा उल्टा, धागा पीछे, थ्री फंदा सीधा, द्धागा आगे तू पंदा उल्टा look को slip किया द्धागा पीछे 1 फंदा सीधा द्धागा आगे look को हम slip करेंगे और 2 फंदा उल्टा द्धागा पीछे 2 फंदा सीधा वन साइट का रिष्टी से इसको उल्टा बनेंगे तो फ्रेंट्स मारा एक फ्वोर रोंड़् कंपलेट हो गया है अब यह यही आपको फ्वोर रों बार-बार रिपीट करना है तो आपको हम फर्स्ड रोंडी करके बता दे रहे हैं फर्स्ट पंदा स्लिप करेंगे धागा आगे तो फंदा उलटा धागा पीछे अव और इसके बार वन फंदा सिधा बुनेंगे और इहां हम ये 2 का 1 कर देंगे देखे और धागा आगे लाएंगे वन फंदा उल्टा धागा पीछे अप देखे ये 2 का 1 करेंगे और वन फंदा सीधा और शेम होल से आपको देखिए शेम होल से आप ये वन लूप और ले लेंगे आप जो है लेफ्ट नीडल से इस तरीके से इसे लंबा करेंगे अब धागा आगे लाएंगे तू फंदा उल्टा इसी तरीके से आप देखिए फस्ट रो रिपीट करते जाएंगे तो देखिए फ्रेंट इस तरीके से ये डिजाइन बनती जाएगी जब यही आप फोर रो रिपीट करेंगे तो बहुत ही प्यारी और खुबसूरत सी डिजाइन बनेगी देखिए राइट साइड है और बहुत ही सुंदर दिख्ता है तो बहुत से लेके फॉर ऌ १ो कड्स करते जाःव है और प्यारी सटीजाइन बनाते चाहिए अगर आपको प्लीजाइन अच्छ ही लगी हो और वेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो टी सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्य बाद मिलते हैं नेस्ट डिजाइन के साथ नेस्ट वीडियो में थाइंक यू धन्य बाद बाई बाई